wi vs eng dream11 team, wi vs eng 2nd t20 dream11 team, West Indies versus England second T twenty dream eleven match prediction. तो दोस्तों टी ट्वेंटी आई सीरीज़ का दूसरा मुकाबला इंग्लैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज़ के बीच में एक बार किंगस्टन ओवल ब्रिजटाउन बारबाडोस के विकेट पर खेला जाएगा। और यहाँ का जो विकेट है दोस्तों बैलेंस्ड विकेट है, लेकिन दोस्तों जो एक्स्ट्रा हेल्प है वो गेंदबाजों को यहाँ पे मिल रही है। आप देखोगे लास्ट जो मैच हुआ था उसमें इंग्लैंड की टीम दोस्तों मात्र 103 रन पर ऑल आउट हो गई थी। जवाब में 103 रन का टारगेट चेस करने में वेस्ट इंडीज़ को भी दोस्तों 17.1 ओवर लग गए थे। हालांकि वेस्ट इंडीज़ ने यह मुकाबला 9 विकेट से विन कर लिया था। रिसेंट परफॉर्म देखोगे इंग्लैंड ने पिछले 6 मैच में से 3 मुकाबले विन किए हैं और वेस्ट इंडीज़ ने पिछले 6 मुकाबलों में से एक मुकाबला विन किया है जो कि लास्ट मैच खेला था। हेड टू हेड में देखा जाए दोस्तों ओवरऑल 20 मैच में वेस्ट इंडीज़ हावी रही है, 12 मैच विन किए, इंग्लैंड सिर्फ 8 मैच विन कर पाई है और पिछले 5 मैच में से 3 मैच इंग्लैंड ने और 2 मैच वेस्ट इंडीज़ ने विन किए हैं। बाकी दोस्तों पिच वगैरह को लेकर, टॉस को लेकर जो भी अपडेट आएगी वो मैं आपको हमारा जो नया टेलीग्राम चैनल है उसके अंदर प्रोवाइड करूंगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है हमारा जो ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल था वो कॉपीराइट इश्यू की वजह से टर्मिनेट कर दिया गया है। तो अब आगे से सारी जो हमारी इन्फॉर्मेशन टिप्स वगैरह होंगे वो आपको इसी नए टेलीग्राम पर मिलने वाले हैं, तो ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी दोस्तों हम यहाँ से बात करते हैं सबसे पहले वेस्ट इंडीज़ के बारे में। तो दोस्तों वेस्ट इंडीज़ की जो टीम है लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करके आई है, 9 विकेट से मुकाबला विन किया। ब्रैंडन किंग दोस्तों ओपन करने आए थे, बावन रनों की नाबाद पारी खेली, ओवरऑल 13 इनिंग में दो सौ चौंसठ रन है। से होप दोस्तों 20 रन बना पाए थे, अपना विकेट गंवा दिया। टी ट्वेंटी में दोस्तों थोड़ा सा ये स्ट्रगल कर रहे हैं। निकोलस पूरन अटैकिंग बल्लेबाज हैं, लास्ट मैच में दोस्तों 27 रन पे नाबाद रहे थे। रोस्टर चेस है दोस्तों, बैटिंग में ये भी अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं, पार्ट टाइम बॉलर भी हैं, लेकिन लास्ट मैच में बैटिंग आई नहीं, बॉलिंग टीम इनसे नहीं करवाई। किरण पोलार्ड है दोस्तों, लास्ट मैच में 2 ओवर 11 रन कोई विकेट नहीं मिला, बैटिंग में भी दोस्तों इनका नंबर नहीं आया था। इनके बाद जैसन होल्डर लास्ट मैच के दोस्तों हीरो रहे थे, 3.4 ओवर में मात्र 7 रन खर्च किए और दोस्तों इन्होंने 4 विकेट निकाले। फैबिल आलन है, 2 ओवर डाले, 10 रन खर्च किए, 1 विकेट टीम को निकाल के दिया। इनके बाद यहाँ से ओडियन स्मिथ है, 1 ओवर बॉलिंग की थी, 4 रन खर्च किए, विकेट इनको नहीं मिला। रोमेरियो शेफर्ड 3 ओवर डाले, 25 रन खर्च किए और दोस्तों 1 विकेट निकाला। Akeal Hosein left arm orthodox गेंदबाज हैं और काफ़ी अच्छी बॉलिंग की, 4 में मात्र 16 रन खर्च किए और 1 विकेट निकाला। हेडन वास से दोस्तों सरप्राइज वाली बात है कि एक भी मैच एक भी ओवर टीम ने बॉलिंग नहीं करवाई। कोटल ने दोस्तों चारों में 30 रन खर्च किए और 2 विकेट निकाले। बेंच के प्लेयर में से दोस्तों यहाँ पर कोई खास चेंजेस वगैरह की गुंजाइश नहीं है, फिर भी जो भी ये चेंज करेंगे उसकी अपडेट है वो मैं आपको हमारे टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन करना, लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब इंग्लैंड के बारे में बात करें तो दोस्तों अपना पहला मुकाबला हार कर आए हैं। टीम की ओर से जैसन रॉय ओपन करने आए थे, हिट और मिस टाइप वाले एग्रेसिव टाइप के बल्लेबाज हैं, सिर्फ 6 रन लास्ट मैच में बना पाए।
इनके बाद दोस्तों टॉम बैंटन है, ये भी हिट और मिस टाइप वाला प्लेयर है। लास्ट मैच में सिर्फ चार रन बनाए थे, लेकिन दोस्तों कभी भी बड़े रन लगा सकता है, तो ग्रैंड लीग में मस्ट पिक रहेगी। जे विंस है, लास्ट मैच में वन डाउन खेले थे, चौदह रन बनाए थे, टेक्निकल बल्लेबाज हैं, सेट हो जाए तो बड़े इनिंग के लिए जाते हैं। मोइन अली है, बैटिंग में खाता नहीं खोला, बॉलिंग में एक ओवर डाला, सात रन खर्च किए, विकेट वगैरह इनको नहीं मिला। इयान मॉर्गन नंबर पाँच पर खेलने आए थे, लास्ट मैच के अंदर दोस्तों इन्होंने सत्रह रन बनाए। सैम बिलिंग है दोस्तों, ये भी वैसे बल्लेबाज काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन लास्ट मैच में सिर्फ दो रन बना पाए थे। डाउसन है, चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग की थी, बारह रन खर्च के, विकेट नहीं मिला, बैटिंग में सिर्फ दो रन बनाए। क्रिस जॉर्डन बैटिंग में अट्ठाईस रन बनाए, बॉलिंग में दो ओवर पंद्रह रन, विकेट इनको नहीं मिला, लेकिन दोस्तों इनका हेड टू हेड और ग्राउंड रिकॉर्ड है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छा है। आदिल राशिद है दोस्तों, बॉलिंग में एक विकेट निकाला और बैटिंग में भी दोस्तों बाईस रनों का योगदान दिया। साकिब महमूद तीन ओवर बॉलिंग की, चौबीस रन खर्च के, कोई विकेट नहीं मिला। टी मेल्स है तीन पॉइंट एक ओवर बीस रन और विकेट लेस रहे। मैच के प्ले को लेकर जो भी अपडेट होगा दोस्तों वो मैं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड करवाऊंगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक है दोस्तों वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं हमारी आज की डेमो टीम के बारे में। तो दोस्तों विकेट कीपिंग में निकोलस पूरन तो हमारे लिए बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी। से होप का दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जो टी ट्वेंटी रिकॉर्ड है ना वो इतना अच्छा नहीं है। ओडीआई में ये अच्छा खेलते हैं क्योंकि ये थोड़े से स्लो बल्लेबाज हैं, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करते, लेकिन टी ट्वेंटी में दोस्तों ये थोड़ा सा विकेट है वो गंवा देते हैं। तो ग्रैंड लीग में दोस्तों से होप को आप ड्रॉप कर सकते हैं। स्मॉल लीग में दोस्तों आप चाहें तो से होप की जगह पर आप यहाँ से गेंदबाजी सॉरी ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में से फैबियन एलन को भी ट्राई कर सकते हैं या फिर दोस्तों टी मिल्स को भी ट्राई कर सकते हैं। नीचे देखोगे दोस्तों सैम बिलिंग है, ग्रैंड लीग में आप जरूर से ट्राई कर लेना क्योंकि विकेट जल्दी गिरे दोस्तों तो सैम बिलिंग के पास एबिलिटी है बड़े रन बनाने की। टॉम बैंटन दोस्तों एक ऐसा प्लेयर है, अगर बीस गेंदें खेल ली दोस्तों तो चालीस पैंतालीस रन भी बना सकता है, हो सकता है पहली बॉल पर भी विकेट गंवा दे। तो दोस्तों ग्रैंड लीग में आप जरूर इनको ट्राई करना और कैप्टन वाइस कैप्टन भी एक टीम में ग्रैंड लीग में आप बना सकते हैं। बैटिंग में जाएंगे तो जैसन रॉय एग्रेसिव टाइप के बल्लेबाज, कभी भी आउट हो जाएं कभी भी रन लगा सकते हैं। किरण पोलार्ड बैटिंग और ज़रूरत पड़ने पर एक दो ओवर बॉलिंग भी करते हैं। तो ग्रैंड लीग में दोस्तों किरण पोलार्ड हमारे लिए एक बेहतरीन पिक रहेगी। ब्रैंडन किंग है, लास्ट मैच में अच्छी बल्लेबाजी करके आए हैं दोस्तों और टॉप पावर प्ले में हमेशा अच्छा ही खेलते हैं, तो स्मॉल लीग में सेफ पिक है। इयान मॉर्गन दोस्तों ग्रैंड लीग में एक ज़बरदस्त पिक रहने वाली है। अगर दोस्तों विकेट जल्दी गिरे तो मॉर्गन भी ऐसा बल्लेबाज है जो पारी को रोककर चालीस पैंतालीस रन बना सकता है। डैरन ब्रावो है दोस्तों, थोड़ा सा बैटिंग लेट ही रहती है और दोस्तों अभी इन दिनों में टी ट्वेंटी में इतना अच्छा परफॉर्म भी नहीं कर रहे। जेविंस है दोस्तों, अच्छे टेक्निकल बल्लेबाज, जल्दबाजी नहीं करते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। इनके बाद दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में चलें तो यहाँ से मोइन अली है। मोइन अली को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग में दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक रहती है क्योंकि लोग इनको पंद्रह से बीस परसेंट दोस्तों कैप्टन भी बनाते हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेते हैं। जैसन होल्डर दोस्तों बिल्कुल एक ज़बरदस्त पिक है। फैबियन एलन है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा दोस्तों क्योंकि पहले बैटिंग आई तो हो सकता है विकेट जल्दी गिरे तो दस बारह रन बैटिंग में भी बना दे और बॉलिंग भी पार्ट टाइम करते हैं।
शेफर्ड दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक है, डेथ में भी बॉलिंग कर लेते हैं, पावर प्ले में भी बॉलिंग करते हैं, रिसेंटली फॉर्म भी अच्छा चल रहा है। लॉर्ड डॉसन दोस्तों लास्ट मैच में चार ओवर कंप्लीट डाल कर आए हैं, तो दोस्तों बिल्कुल इंपॉर्टेंट पिक है, ग्रैंड लीग में जरूर से ट्राई करके चलना, खास करके अगर इंग्लैंड सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करे। बॉलिंग डिपार्टमेंट में जाएंगे तो आदिल राशिद दोस्तों टी ट्वेंटी आई रैंकिंग के अंदर दोस्तों बिल्कुल टॉप टेन में चल रहे हैं। कोटल दोस्तों नई बॉल और डैश दोनों में काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं। जॉर्डन का जो रिकॉर्ड है वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ वो काफ़ी ज़बरदस्त है, तो ये तीनों दोस्तों बिल्कुल मस्ट है पिक रहेगी। अब दोस्तों इंग्लैंड की ओर से टीम मिल्स भी एक बिल्कुल इंपॉर्टेंट गेंदबाज है। अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करेगा दोस्तों तो मैं यहाँ से से होप को अपनी टीम में से ड्रॉप करूंगा और उस कंडीशन में टीम मिल्स के साथ जाएंगे। अकीला हुसैन है ग्रैंड लीग में दोस्तों खास करके जरूर ट्राई करना, खास करके जब दोस्तों जो अगर इंग्लैंड सॉरी वेस्ट इंडीज़ की टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे। इनके बाद एस महमूद है दोस्तों, अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करे तो ग्रैंड लीग में जरूर से ट्राई कर लीजिएगा। और समित है दोस्तों एवरेज पिक है, लास्ट मैच में टीम ने ज़्यादा बॉलिंग नहीं करवाई थी। बाकी दोस्तों कोई खास प्लेस वगैरह नहीं रहेगा। तो अभी के लिए दोस्तों ये जो आप टीम देख रहे हैं ये हमारी एक डेमो टीम रहेगी। जो हमारी फाइनल टीम होगी दोस्तों वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड करेगी और टॉस के बाद जो भी चेंजेस होंगे वो अपडेट दोस्तों मैं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड करवा दूंगा। और दोस्तों आपको पता है हमारा जो नया टेलीग्राम है वो हमने अभी बनाया है, तो इनमें आपको थोड़े से सब्सक्राइबर कम नज़र आएंगे क्योंकि हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम है वो दोस्तों कॉपीराइट इश्यू की वजह से टर्मिनेट हो गया। तो अभी सारी जो अपडेट होगी दोस्तों स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग को लेकर टिप्स एंड ट्रिक्स वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी टेलीग्राम में मिलने वाली है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने टेलीग्राम ज़रूर से ज्वाइन कर लिया होगा। दो लिंक वो वीडियो के नीचे मेंशन किए हैं जहां से आप क्लिक करके हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। अभी कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें तो दोस्तों जैसन होल्डर है, कैप्टन की एक बेहतरीन पिक रहने वाली है। इनके अलावा दोस्तों निकोलस पुरन को आप बना सकते हैं। यहाँ से दोस्तों जैसन रॉय भी एक अच्छी पिक बन सकती है। बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखा जाए तो आदिल राशिद दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की एक इंपॉर्टेंट पिक है। ग्रैंड लीग में बात करें तो ग्रैंड लीग में दोस्तों ब्रैंडन किंग के साथ आप जा सकते हैं। इंग्लैंड की ओर से जे विंस हैं, यहाँ से दोस्तों मोइन अली को भी बना सकते हैं और दोस्तों कोटरल और जॉर्डन भी ग्रैंड लीग में आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी पिक बन सकती है। बाकी final updated captain vice captain की अपडेट है वो आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। Thank you friends, all the best.